हेलो बच्चों, तो आज जो आप लोगों के स्कूल में टेस्ट हुआ Class 9 के बच्चों का Science सब्जेक्ट का, उसका आज हम आप लोगों को आंसर की बताने वाले। तो आप लोग फटाफट इसके उत्तर को मिला लो कि आज के टेस्ट में आप लोगों ने कितना प्रश्न सही किए हो और कितना गलत किए हो। मिला लेने के बाद आप हमें नीचे ज़रूर कमेंट कर देना कि आप अपने स्कूल में आज के टेस्ट में कितना नंबर लाने वाले हो। तो चलिए देखते हैं कौन-कौन से जो सवाल थे आज के टेस्ट में पूछे गए थे। ठीक है, देखिए इसका जो सबसे पहला क्वेश्चन पूछा गया था, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? ठीक है, तो रदरफोर्ड, गोल्डस्टीन, थॉम्सन या इनमें से कोई नहीं। तो आप लोग को हम बता चुके थे इलेक्ट्रॉन का खोज जो किया था बच्चों ये J J Thomson, option number C इसका बिल्कुल राइट हो जाता। तो जिन बच्चों ने इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी किया होगा उसका बिल्कुल सही होगा। देखिए दूसरा नंबर जो सवाल पूछा गया था क्या था, परमाणु के नाभिक में कौन सा आवेश होता है? ठीक है, तो धन आवेश, ऋण आवेश या फिर क्या है अगला, दोनों आवेश या इनमें से कोई नहीं। तो मेरे प्यारे बच्चों परमाणु के नाभिक में कौन सा आवेश होता है? धनावेशित आवेश। ठीक है, आप लोग को हम बताए थे धनावेशित आवेश, तो धन आवेश इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा, positive charge, option number A बिल्कुल इसका राइट हो जाता। बढ़ते हैं तीसरे नंबर सवाल में। तीसरे नंबर जो सवाल पूछा गया था, ठीक है, परमाणु के नाभिक में कौन कौन से मौलिक कण होते हैं? तो परमाणु के नाभिक में जो है बच्चों प्रोटॉन और न्यूट्रॉन जो होते हैं ये मौलिक कण होते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट हो जाता है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, है ना। परमाणु के नाभिक में पी और एन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन रहता है। आगे देखते हैं 4 नंबर जो क्वेश्चन पूछा गया था, निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक कण उदासीन होता है? ठीक है, तो उदासीन कौन होता है बच्चों? ठीक है, प्रोटॉन तो पॉजिटिव होता है, इलेक्ट्रॉन तो माइनस में होता है, न्यूट्रॉन जो होता है ये आपका उदासीन होता है, ये न्यूट्रल होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल राइट हो जाता। तो जिन बच्चों ने 4 नंबर का सी ऑप्शन किया होगा उसका बिल्कुल सही होगा। आगे देखो नेक्स्ट सवाल, दो समस्थानिकों में से निम्नलिखित में से कौन सा गुण समान होते हैं? तो दो समस्थानिकों में से बच्चों जो गुण समान होते हैं वो परमाणु संख्या, क्या समान होते हैं? परमाणु संख्या, ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल राइट हो जाता। चलिए 6 नंबर जो सवाल था आप लोगों का, क्लोरीन आयन सी एल माइनस, ठीक है, सी एल माइनस में संयोजी इलेक्ट्रॉनों की संख्या होती है। ठीक है, ये सवाल आप लोगों को हम सुबह सुबह बताए थे। ठीक है, तो सी एल की संयोजी इलेक्ट्रॉनों की संख्या 8, ऑप्शन नंबर 20 का बिल्कुल राइट हो जाता। चलिए 7 नंबर सवाल देखो, रदरफोर्ड के अल्फा कण प्रकीर्णन प्रयोग से निम्नलिखित में से किसकी खोज हुई थी? तो रदरफोर्ड के अल्फा कण प्रकीर्णन के प्रयोग से मेरे प्यारे बच्चों ये किसका खोज हुआ था? तो परमाणु का नाभिक का हुआ था। किसका हुआ था? परमाणु के नाभिक का, ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल राइट हो जाता। आगे देखिए 8 नंबर जो सवाल था, रदरफोर्ड ने अपने प्रकीर्णन प्रयोग में कौन सी किरणें का उपयोग किया था? तो रदरफोर्ड कौन किरण? अल्फा किरण, है ना, अल्फा किरण। देखो ऊपर वाले क्वेश्चन में ही लिखा हुआ है अल्फा किरण, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट हो जाएगा, ठीक है, अल्फा रेज। आगे देखते हैं नेक्स्ट सवाल जो नाइन नंबर में पूछा गया था, सोडियम का सही इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या है। कितना लॉलीपॉप सवाल पूछ दिया था। सोडियम, सोडियम ग्यारह नंबर पे होता है और ग्यारह का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास दो आठ एक, ठीक है, तो दो आठ एक कहाँ पे बच्चों, तो option number, option number D, option number D इसका बिल्कुल राइट हो जाता, ठीक है। चलिए एक और सवाल जो बचा हुआ है टेन नंबर में जो आप लोग ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा था कि परमाणु के केंद्रक में उपस्थित प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की कुल संख्या का निम्नलिखित में से किसके बराबर होगा, ठीक है। तो परमाणु के जो नाभिक में P और N होता है, P और N होता है, इसका जो योग है बच्चों ये किसके बराबर होता है, तो परमाणु द्रव्यमान का फार्मूला क्या होता है, परमाणु द्रव्यमान का फार्मूला होता है कि P प्लस एन, तो दोनों का योगफल क्या होगा, परमाणु द्रव्यमान होगा। ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल राइट हो जाएगा, ठीक है। तो जिन बच्चों ने इसका बी किया होगा उसका बिल्कुल राइट हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ तक आप लोग का ऑब्जेक्टिव सवाल पूछा गया था, यहाँ से आप लोग का देखिए सब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। देख लेते हैं सब्जेक्टिव में कौन कौन से सवाल थे पूछे गए थे। यदि किसी तत्व के परमाणु संख्या तीन हो तो तत्व का संयोजकता क्या होगी, तत्व का नाम भी लिखे। अरे तीन है, हाइड्रोजन हीलियम लिथियम, लिथियम हो जाता और इसका संयोजकता एक हो जाता, तो जिन बच्चों ने किया होगा उसका सही होगा। आगे देखो बारह नंबर जो सवाल था, प्रोटॉन न्यूट्रॉन की खोज किसने किसने की थी, ठीक है। देखो सेट वन से लेकर सेट फोर तक आप लोग को हम इसको लगभग बता ही चुके हैं हर सेट में। प्रोटॉन का खोज किसने किया था, न्यूट्रॉन को किसने किया था, तो प्रोटॉन का कौन किया था, गोल्डस्टीन, और न्यूट्रॉन का कौन किया था, जे चैडविक, है ना। चलिए आगे देखिए तेरह नंबर सवाल जो पूछा गया था, समस्थानिकों के तीन उपयोग लिखे। तो समस्थानिक का तीन उपयोग आप लोग को देखो, एक होता है कैंसर वाला में, एक घेंघा में और एक, एक खनिज वगैरह में, है ना। तो ये तीन उपयोग को आपको लिखना था, ठीक है, ये भी आपको करवा चुके थे। आगे देखिए नेक्स्ट सवाल यहाँ पे चौदह नंबर जो पूछा गया था, द्रव्यमान संख्या किसे कहते हैं। द्रव्यमान संख्या किसे कहते हैं, यदि किसी परमाणु संख्या की संख्या परमाणु संख्या छः और द्रव्यमान संख्या बारह हो तो उसमें उपस्थित प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन की संख्या निकालना है था, ठीक है। तो ये भी देखो द्रव्यमान आप लोग को हम अलग से बता दिए थे, द्रव्यमान किसे कहते हैं, और ये भी आपको न्यूमेरिकल जो है आपको करवा चुके थे। आगे देखो रदरफोर्ड के परमाणु सिद्धांत के मुख्य बातों का उल्लेख करें, ये भी सवाल करवाएं। इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के दोनों की तुलना करें, तो इलेक्ट्रॉन को ई से डिनोट करते हैं, प्रोटॉन को पी से करते हैं, न्यूट्रॉन को एन से करते हैं। तो यही सब तीन चार अंतर लिखना था, ठीक है, जो कि आपको हम करवा चुके थे, ठीक है। मुझे आशा है कि आपका ये आज का टेस्ट बहुत ही अच्छा गया होगा, ठीक है। आप लोग कितना नंबर लाने वाले हो आज के टेस्ट में, तो आप हमें नीचे कमेंट ज़रूर कर देंगे, ठीक है, कि आज के टेस्ट में आप लोग कितना नंबर लाने वाले हो। और मेरे प्यारे बच्चों, जिस तरीके से हम weekly test की तैयारी करवा रहे हैं उसी तरीके से फाइनल बोर्ड 2024 की भी तैयारी स्टार्ट हो गया है, ठीक है। तो आप लोग को लगातार जो भी वीडियो मिलता है तो आप लोग उसको देखते जाओ, ठीक है। Science का मैं सेट थ्री तक अभी तक करवा चुका हूँ, ठीक है। आपके 2024 की तैयारी के लिए हम बहुत सारे मॉडल पेपर लेकर आ रहे हैं, ठीक है, जिसमें से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन PYQ जो कि पिछले साल दो तीन साल का प्रीवियस क्वेश्चन, फिर प्रीवियस मॉडल पेपर जो कि आपको बहुत सारे सेट करवाए जाएंगे, उसी में उसी में सारा प्रीवियस मॉडल पेपर होगा, ठीक है। तो आपको पूरा का पूरा कर लेना है, पाँच छः साल का मॉडल पेपर, दो तीन साल का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। तो उम्मीद है कि आपका टेस्ट, आपका एग्जाम जो है दो इसका बहुत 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 अच्छा जाएगा, ठीक है। तो आपको जो भी वीडियो मिलता है mission 2 के चैनल से तो आप उसे ज़रूर देखेंगे। और अगला जो weekly test होगा उसका भी तैयारी करवाया जाएगा, जैसे हिंदी इंग्लिश का वो भी आपका तैयारी करवाया जाएगा। तो चैनल पे बने रहना है। अगर सब्सक्राइब नहीं किया हमारे चैनल को तो सब्सक्राइब कर लो, ठीक है। और घंटी का बटन दिखेगा, उस घंटी के बटन को भी दबा लेना ताकि मेरे नई वीडियो जैसे आए तो आपके पास नोटिफिकेशन चला जाए, ठीक है। और अगर हमसे आप जुड़ना चाहते हैं बच्चों, अगर हमसे आप बातें करना चाहते हो, ठीक है, तो हमारे इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, वहाँ से आप हमसे ऐड हो सकते हैं और बेझिझक कोई भी सवाल कर सकते हैं, ठीक है। इंस्टाग्राम के साथ साथ Telegram, WhatsApp group, WhatsApp channel का सारा का सोशल मीडिया, सा, सारा सोशल मीडिया का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, वहाँ से आप हमसे बारी बारी में ऐड हो सकते हैं, ठीक है, उसमें जुड़ सकते हैं, ठीक है, और हमसे बातें कर सकते हैं, कोई भी सवाल आप हमसे कर सकते हैं, ठीक है। तो सभी का लिंक दिया हुआ है, व्हाट्सअप ग्रुप का, व्हाट्सअप चैनल का, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, है ना। तो चलिए फिर, और एक छोटा सा रिक्वेस्ट है आप लोगों को कि कम से कम वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ठीक है। आप इत-, कितना नंबर लाए हो, ठीक है, वो आप अपने दोस्त से कंपेयर करो कि आपके दोस्त कितना नंबर लाए, तो उस वीडियो को शेयर करें और उसे पूछे कि आप तुम कितना नंबर ला रहे हो इस बार, ठीक है। और दोनों कंपटीशन करो। देखो पढ़ाई कंप-, जो कंपटीशन में ही पढ़ाई है, ठीक है, आपको कंपटीशन करना होगा तब आप आगे बढ़ोगे, ठीक है। आप सोचोगे कि मैं उससे तेज़ हूँ तो मैं नहीं पढ़ूंगा, ऐसा नहीं, ठीक है। आपको चाहना है कि और अच्छा करना, हमेशा अच्छे करने का सोचना है ना। इसलिए आप लोगों को क्या करना है, अपने फ्रेंड्स से, अपने दोस्तों से, सभी से थोड़ा कंपटीशन करना है और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.